अब देखो, लड़की पटाना एक ऐसा टॉपिक है जो हर लौंडे के मन में होता है। अगर तुमसे कभी लड़की पटना तो दूर ढंग से बात भी ना करती हो तो कोई बात नहीं है, क्योंकि मार्केट में एक नया प्रोडक्ट आया जिसके टिप से लड़कियां यूं पट जाती है। भाई का नाम है sarthak। तो आओ बिना किसी बकचोदी के शुरू करते हैं।
सलमान खान और उनकी एक्स गर्लफ्रेंड का ये वीडियो गौर से देखिए।
देखो भाई, पहले बता रहा हूँ, कोई ख्याली पुलाव बना मत लेना, वो सलमान खान है और तुम्हारा तुम्हें पता ही है, या मैं भी कुछ बोलूं?
इस वीडियो में आपने देखा कि उनकी एक्स गर्लफ्रेंड ने किस तरह से अपनी बॉडी को इतना लूज छोड़ा हुआ है कि जैसे वो चाहती है कि सलमान उनकी बॉडी को कंट्रोल करे।
अबे भैंस की टांग, वो जो सामने खड़ा आदमी है वो किसी को भी कंट्रोल कर लेता है, ऐसे हो या ऐसे।
जब लड़की आपको पसंद करती होती है तो आप जब भी उसको टच करेंगे तो उसकी बॉडी बिल्कुल स्टिफ नहीं होगी, वो हमेशा उसको लूज छोड़ देगी, एज if वो चाहती हो कि आप उसको कंट्रोल करें।
फिर तो बीच में पड़ी सारी लड़कियों को गोदी में उठा लूंगा, उनका बॉडी तो लूज रहता है ना। इसके टिप से लड़कियां भले ही ना पटे, मगर हाँ ससुराल भेज के रहेगा।
लड़की के साथ आई कांटेक्ट मेंटेन करना एक बहुत ही अंडररेटेड कला है। आप लिटरली किसी भी लड़की को एक सही आई कांटेक्ट के थ्रू इंप्रेस कर सकते हो और ये एक ऐसी कला है जिसको आप प्रैक्टिस करके ही माहिर हो सकते हो। अगर आप लड़की को लिटरली आई कांटेक्ट के दौरान पहले आई कांटेक्ट तोड़ने पे मजबूर कर दो तो गेम खत्म, लड़की तुरंत सबमिसिव हो जाएगी।
हाँ फिर सारे अंधे लड़के कुंवारे ही मर जाएंगे, यही ना। ये तुम्हें लड़की पटाने की टिप्स नहीं दे रहा, ये तुम्हें चार अलग वे में बिना बीवी के ससुराल कैसे जा सकते हो उसकी टिप्स दे रहा है।
लड़कियों के साथ फ्लर्ट करने के तीन बेस्ट तरीके। नंबर वन, जब मौका मिले तब उस लड़की पे ही इल्जाम लगाओ कि वो आपके साथ फ्लर्ट कर रही है।
अबे भोसड़ी के खुद को आईने में देखना भूल जाता है क्या? इनसे कोई लड़की हेलो भी बोल देना तो इनका चड्डी वहीं दिख जाता है। और सामने से आके कोई लड़की तुमसे बात कर रही हो और उसमें भी तुम बोलो कि वो तुमसे फ्लर्ट कर रही है। sarthak तू सच बता, तू दारू में खैनी मिला के पीता है ना, वरना ऐसे टिप्स कहाँ से आता है?
दूसरी चीज, अपना आई कांटेक्ट बहुत सॉलिड रखिए। मतलब आई कांटेक्ट तोड़ने वाली हमेशा लड़की होनी चाहिए। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि लड़की आपके आई कांटेक्ट से इंटिमिडेट हो रही है तो उसकी राइट I में देखिए।
आई कांटेक्ट, आई कांटेक्ट, रुक, मैं अंधा हूँ, मैं कैसे करूँ आई कांटेक्ट? अब बता। नहीं नहीं बता बता। अब क्या लड़की के गोदी में जाके बैठ जाऊं? नहीं बता, बैठ जाता हूँ। नहीं बैठ जाता हूँ।
और तीसरी चीज, ऐसा मत दिखाओ कि जो चीजें लड़की को पसंद है आपको भी पसंद है। उसके साथ आर्ग्यू करो, उसे चैलेंज करो, तभी तो मजा आएगी।
लड़की से आर्ग्यू करे। अबे बैल बुद्धि, धरती के नब्बे परसेंट लौंडे जिनका लड़की से बात करने से पहले उनके चड्डी में पेशाब निकल जाता है, और तू उनको सिखा रहा है कि लड़की से आर्ग्यू करे। और तू ये बता कि आज तक कौन सा मर्द है जो लड़की से आर्ग्यू करने के बाद सही सलामत रहा? sarthak भाई तू टिप्स देना छोड़, अब तू लौंडों का धंधा शुरू कर, उसमें ज्यादा प्रॉफिट दिख रहा है।
लड़कियों को मैसेज करते हुए इंडियन लौंडे ये तीन गलतियां सदियों से करते चले आ रहे हैं। नंबर वन, लड़की को भेजना hey what's up how are you.
तो क्या पहले मैसेज में ही बोल दे आजा ओयो चलते, ओयो का बेड ठंडा पड़ा है, आजा गर्म करते हैं।
दूसरी चीज, अगर लड़की कभी आपको पूछे ना तो मैसेजिंग पे कभी भी ये मत लिख के भेजना अरे कुछ नहीं मैं तो ऐसे बैठा था।
और क्या कर रहे हो?
पागल हो, ये गलती तो कभी भी मत करना। लड़की को कभी भी ये महसूस नहीं होना चाहिए कि आप खाली बैठे थे।
हाँ तुमसे पूछे ना लड़की क्या कर रही है तो बोलना हिला रहा था, थोड़ा जेंजी लगेगा।
तीसरी चीज, अगर आप उस लड़की के साथ रिलेशनशिप में नहीं हो ना तो उस लड़की को यह हमेशा फील होना चाहिए कि आप हरामी हो और आप और भी लड़कियों से बात कर रहे हो। और ये दिखाने के लिए लड़की को तुरंत बाय बोलते ही ऑफलाइन मत चले जाओ, थोड़ी देर रुको, उसका मैसेज आ भी जाए फिर भी थोड़ी देर ऑनलाइन रहो और थोड़ी देर में रिप्लाई करो। मैजिक देखना भाई।
हाँ मैजिक देखना, इंस्टा फेसबुक सबसे कैसे ब्लॉक करके जाती है। नहीं sarthak भाई इतना सिग्मा का क्या करेगा, अब क्या गांड में डालेगा?
अगर आपको एक गर्लफ्रेंड पटानी है तो ये तीन बातें याद रखिए। अगर आपको एक गर्लफ्रेंड पटानी है।
नहीं अब गर्लफ्रेंड को कैसे पटाऊं, वो तो पहले से गर्लफ्रेंड है ना। साला ये टिप्स नहीं जीबी रोड में गांड मरवा के मानेगा।
इंडियन लड़कियों को मैसेज करने के लिए तीन इंपॉर्टेंट टिप्स ध्यान से सुनना। नंबर वन, आप जितने रैंडम और इनकंसिस्टेंट रह सकते हो ना उतने ज्यादा इनकंसिस्टेंट रहो।
हाँ ताकि उसको दूध वाला ले जाए। अब और बता
उस लड़की को मत रिप्लाई करो अगर उसने आपको कोई ऐसा मैसेज भेजा है जिसका रिप्लाई करना जरूरी नहीं है।
sarthak, तू लॉजिक की माँ बहन क्यों एक कर रहा है?
जितना ज्यादा हो सके उतना ज्यादा वीडियो कॉल्स पे रहो मेरे दोस्त।
ताकि वो तुम्हें भरी बाजार में नंगा नचा दे, यही ना, क्योंकि सारी प्रूफ तो होगी ना उसके पास। अब वीडियो कॉल में कुतुब मीनार तो दिखाने से रहे, तो यही दिखाओगे ना। सच बता रहा हूँ, अब इसके लॉजिक से चलने लगे ना तो लड़कियां तो दूर, कुतिया भी भाव ना देगी। अब बाकी तो क्या बोल सकता हूँ, तुम्हारा फ्यूचर ब्राइट हो, तुम बस लगे रहो। तो बस ये वीडियो मैं यही एंड करता हूँ। अगर तुम लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अब मैं चलता हूँ, मिलते अगले वीडियो में।